हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे स्टडी व्यू Education चैनल में। यदि आपने हमारे स्टडी व्यू Education चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। देखिए स्टूडेंट्स, जैसे कि अभी Rajasthan high court stenographer के Exam शुरू हो गए हैं, आज 10 October हो चुकी है। तो मैंने कल जैसे 9 October को जो Exam हुआ था उसकी अपडेट मैंने डाल दी है, वीडियो डाल दिया है कि Dictation कैसे आई थी, कैसे Efficiency के Question आए थे, टैब थी या नहीं थी, जैसे भी जो भी क्वेरीज थी आपकी, मैंने उससे रिलेटेड सारी की सारी वीडियो डाल दी है। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप वो वीडियो पहले ज़रूर देख लीजिए। एक बात और कहना चाहूँगी स्टूडेंट से कि स्टूडेंट्स, जैसे कि आज 10 October है, आज भी दो शिफ्ट में Exam है, तो मैं पहले सुबह वाली शिफ्ट का अलग से वीडियो बनाऊंगी, शाम वाली शिफ्ट का अलग से बनाऊंगी कि, कि Dictation कैसे आई थी और किस टॉपिक पे आई थी, कि Efficiency के Question कौन-कौन से आए थे और कौन से रूल रेगुलेशन फॉलो हुए हैं। वैसे तो जैसे कि कल वाली जो वीडियो में बनाए, मैंने हर वीडियो में अपने में जो भी आपको रूल रेगुलेशन बताए हैं वो ही फॉलो किए गए हैं, मैंने भी उन्हीं को ही आपको बताया है कि जैसे जैसे होना था वैसे वैसे ही आपको करवाए हैं। मैंने हर प्रकार के Dictation आपको लिखवाई है, तो प्लीज़ आप प्रैक्टिस करते रहिए, घबराइए नहीं। Dictation होगी बिल्कुल ही नॉर्मल होगी, पेपर बिल्कुल नॉर्मल इजी आ रहा है। जितना घबराओगे उतना ही पेपर हमें टफ लगता जाएगा, तो आपने घबराना नहीं है, बस कोशिश करते रहिए, लगे रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। हाँ, जो भी आप Dictation लिखो उसकी आउटलाइन ज़रूर बनाइए। एक किसी स्टूडेंट का एक कमेंट था कि, कि मैडम अगर स्टेनो लिखते लिखते अगर हम हिंदी में स्टेनो लिख दें तो, हिंदी में कोई शब्द लिख दें तो क्या होगा? तो उस स्टूडेंट से मैं कहना चाहूँगी कि अगर आप स्टेनो लिख रहे हो और उसके अंदर हिंदी का वर्ड का जो यूज़ कर रहे हो ना आप, तो आते वक्त आपको वो इरेज करके आना पड़ेगा। ऐसे नहीं कि स्टेनो लिखी है और उसके अंदर हिंदी के शब्द आप ऐसे की ऐसे ही छोड़ आए, नहीं, आप लिख लो, कोई गलती नहीं है और कोई सज़ा भी नहीं है। हाँ, अगर आप उसके छोड़ के आते हो और इरेज नहीं करके आते हो हिंदी वाले शब्द को, तो वो आपकी गलती मानी जाएगी, क्योंकि वो कॉपी वहाँ रख ली जाएंगी और कॉपी वहाँ चेक होगी, ठीक है। बाकी स्टेनो के अंदर आप कोई भी शब्द है, जैसे बलात्कारी शब्द है, आतंकवादी है, सरकारी है, इसको आप जैसे मर्जी लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। सब, सभी बच्चे होंगे अलग अलग तरीके से लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, जिस मर्जी लिखो, पर अगर हिंदी लिख रहे हो तो उसको इरेज ज़रूर करना है। आपके कोई और भी Question हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपको हर तरह से सेटिस्फेक्शन देने की कोशिश करूँगा। आज की जो Dictation है वो 70 वर्ड पर मिनट रहेगी। Dictation स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। रेडी, स्टार्ट। संविधान निर्माताओं ने लोकतंत्र की रक्षा और अनुपालन में जिन बिंदुओं को कसौटी पर खरे उतरने के मांगलिक और लोक कल्याणकारी सपने देखते हुए उसे संविधान में निरूपित किया था, आज उसके अधिकांश अंश जीवन आचार संहिताओं से प्रजातंत्र के पारखी प्रहरी मुँह मोड़ते हुए कुछ ऐसे दृष्टांत गढ़ रहे हैं जो कतई लोकहितकारी नहीं है। विराम। इस मंशा के पीछे वोट बैंक की सर्वार्थपरक राजनीतिक व्यूहरचना ही है। विराम। वर्ष 2012 में बिहार सरकार ने जेल हस्तक में प्रावधान समाहित किया था कि आजीवन कारावास भोग रहे आतंकवादी, बलात्कारी और सरकारी कर्मियों के हत्यारे कैदियों को 20 वर्ष की सजा पूरी करनी ही होगी। विराम। सामान्य जुर्म में सजायाफ्ता उम्र कैदियों के शालीन व्यवहार और आचरण को देखते हुए उन्हें 20 वर्ष के पूर्व भी राज्य सरकार ने रिहा करने की शक्ति को यथावत रखा था। विराम। हाल के संशोधन से वैसे कैदी जो सरकारी कर्मियों की हत्या के मामले में उम्र कैद की सजा काट रहे हैं, उन्हें अब उनके अच्छे आचरण के कारण चौदह साल की सजा पूरी होने पर ही कारागार से आज़ाद कर दिया जाएगा। विराम। यह बदलाव किसी व्यक्ति विशेष को राहत देने के उद्देश्य से ही किया गया है, क्योंकि आसन्न लोकसभा चुनाव में ऐसा उपहार देने से उस वर्ग की सहानुभूति मिल सकेगी और वोट की प्राप्ति में सत्ताधारी दल को सुविधा होगी। विराम। बुनियादी सवाल यह है कि हर जीवन अमूल्य है, चाहे उसकी जान आतंकवादी ने ली हो या किसी भी श्रेणी के अपराधी ने। विराम। लेकिन हत्यारे को अदालत से प्राप्त सजा का वर्गीकरण और उसे राजनीतिक कारणों से राहत देना संविधान में प्रदत्त समानता के सिद्धांत का घोर उल्लंघन है। विराम। मानवीय मूल्यों और उसकी संवेदनाओं को अगर वोट की विडंबना का शिकार बनाया जाएगा या खिलवाड़ होगा तो आखिर विधि के शासन का औचित्य क्या है। विराम। शराबबंदी मामले में लाखों कैदी में अधिकतर वैसे हैं जो अत्यंत निर्धन रेखा के अधीन हैं। विराम। जेल में वे इसलिए हैं क्योंकि उनके पास कोर्ट कचहरी में पैरवी के पैसे नहीं हैं। विराम। साथ ही बिहार के प्रत्येक जेलों में वर्षों से हजारों वृद्ध कैदी भी हैं जो अपनी बीमारियों के कारण दर्दनाक जीवन जी रहे हैं। विराम। जेलों में बंद तीसरी श्रेणी के वैसे आरोपित भी कैदी हैं जो तारीख पर तारीख के शिकार हैं। विराम। उनमें से कुछ कैदी वैसे भी हैं जो जुर्म में निर्धारित सजा अवधि से अधिक समय जेल में गुजार चुके हैं। विराम। दुर्भाग्य है कि ऐसे लोगों की मानवाधिकार की रक्षा में सरकार कृपण बनी हुई है, क्योंकि इनसे किसी को राजनीतिक लाभ नहीं मिलने वाला है। विराम। वोट के लिए सामाजिक ताने बाने को असीमित क्षति पहुंचाई गई है और जब इसमें शासन वर्ग अत्यंत कुटिलता से अपनी भूमिका निभा रहा हो तो सवाल लाजमी है कि लोकतंत्र का लालित्य कब तक जीवित रहेगा। विराम। कई सालों से जो भी सरकार दिल्ली की गद्दी पर बैठती है वह दावा करती है कि हमारे कार्यकाल में हम यमुना नदी को बिल्कुल साफ कर उसे आचमन करने के योग्य बना देंगे। स्टॉप।
स्टूडेंट्स, एक बात और कहना चाहूँगी कि स्किल से रिलेटेड जो भी बेसिक नॉलेज है, जो भी आपके Question है ना, मैंने उनसे रिलेटेड एक दो चार वीडियो बनाई है और उनका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो प्लीज़ आप वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए, आपको स्किल के अंदर बहुत ही हेल्प मिलेगी। Thank you.